स्वीट पॉइजन का नाम आपने सुना है? स्वीट पॉइजन एक ऐसा जहर है जो कि टाइम के अनुसार बॉडी के ऊपर इफेक्ट डालता है और जिसे ये दिया जाता है ना उसे पता भी नहीं चलता है यार कि उसको ये दिया गया है, क्योंकि इसके जो इफ़ेक्ट्स होते हैं वो बिल्कुल ही अलग तरीके से होते हैं और ये भाई one month, one week, one day, one year बाद भी हो सकता है, यानी काफ़ी लंबे टाइम के बाद ये धीरे धीरे इफेक्ट दिखाता है और बहुत ही ज़्यादा तकलीफ देता है उनको जिनको ये दिया जाता है। और मैं इस बात का जिक्र यहाँ पे इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि पोको का जो इंडिया टीम है वो अभी अपने पोको के यूजर्स के साथ कुछ ऐसा ही कर रहा है। अभी हमारे पोको के M2 Pro device के लिए एक नया अपडेट रोल आउट किया गया है जो कि 12.5.3 इनहेंस एडिशन है और ये आज ही के डेट में पब्लिक रूप से सभी के लिए मिल चुका है। और अगर आपके अपडेटर में आ गया है और आपने अपडेट नहीं किया तो रुक जाओ, वीडियो को पूरा देख लो, समझ लो, उसके बाद ही आप डिसाइड करना, क्योंकि अगर आप ये अपडेट करते हो तो इन फ्यूचर आपका फ़ोन डेड हो सकता है, आपके फ़ोन में बहुत ज़्यादा इशू आ सकते हैं, क्योंकि इस बार ये अपडेट सबसे ज़्यादा घटिया है। जैसे कि पोको x2 का कैमरा डेड का इशू सामने आया था, रेडमी के नोट 10 प्रो के कुछ यूजर्स के डेड हो रहे हैं, पोको x3 Pro का भी कैमरा और साथ ही साथ पूरा बॉडी है जो डेड हो जा रहा है, यानी उसका जो मेन बोर्ड है, मदरबोर्ड, वो भी ख़राब हो रहा है। और ऐसा क्यों हो रहा है, क्या है इस अपडेट के अंदर जो कि 12.5.3 है, वो सब कुछ मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा। वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच करिए और आप बताना कि आपने ये अपडेट कर लिया तो कैसा काम कर रहा है। मैं कुछ यूजर्स के जो कमेंट है उनका भी मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि उनका क्या ओपिनियन है इस अपडेट के बारे में और मैंने क्या कुछ फेस किया है। वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है, लाइक करिएगा और पोको के यूजर्स के साथ शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि भाई आप लोग अपने पैसे से फ़ोन खरीदते हो, ना कि कंपनी वाले आपको फ्री में गिफ्ट दे रहे हैं। तो कुछ भी लॉस होगा तो भाई भुगतना आपको पड़ेगा, कंपनी वाले भुगतने नहीं वाले हैं, इसलिए ये इंपॉर्टेंट होने वाला है आप सभी के लिए। मैंने टू डेज पहले एक कम्युनिटी पे पोस्ट डाला जिसमें मैंने लिखा था कि भाई आपको अपडेट मिला ये वाला या नहीं मिला, और मिला तो आपका एक्सपीरियंस कैसा है, क्योंकि मुझे तो बहुत ही अजीब लग रहा है, ऐसा मैंने जिक्र किया था। तो बहुत सारे यूजर्स ने ये कहा कि भाई उनका अपडेट मिल चुका है और उनका फ़ोन काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है, काफ़ी ऑप्टिमाइज हो चुका है, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है। कुछ लोगों का कहना था कि भाई मुझे अपडेट नहीं मिला, और कुछ लोगों का ये भी कहना था कि अपडेट तो मिला है लेकिन कोई खास बदलाव नहीं आया परफॉर्मेंस के अंदर, लेकिन सिस्टम में यूआई वगैरह थोड़ा बहुत इधर उधर फीचर्स चेंज हो गए हैं। और एक दो का कमेंट था कि भाई उनको थोड़ा बहुत प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है ऐप्स ओपनिंग के अंदर और चार्जिंग के अंदर। तो यहाँ पे ठीक ठाक मुझे रिस्पॉन्स देखने को मिला, लेकिन मुझे तो प्रॉब्लम फेस हो रहा था। फिर मैंने चार्जिंग का वीडियो बनाया, उसको मैंने पब्लिश किया, उसमें कई सारे इशूज बताए, बूटलुक से रिलेटेड, बैटरी डेट से रिलेटेड, बैटरी वीक से रिलेटेड। तो वहाँ पे भी कुछ यूजर्स के कंप्लेन आए कि भाई तेरा फ़ोन ख़राब हो गया है, तू केयर में दिखवा, तेरी बैटरी ख़राब हो गई है, बैटरी चेंज करवा ले, पुराना हो गया है फ़ोन। तो भाई इसके पहले फ़ोन काफ़ी अच्छा चल रहा था, ये अपडेट आती बैटरी ख़राब हो गई, फ़ोन ख़राब हो गया, ऐसा तो नहीं ना है।
भाई मैंने यहाँ पे एक बार नहीं टेन टाइम चेक किया और सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। लेकिन यहाँ पे कुछ यूजर्स का कहना तो यही था कि बैटरी ख़राब है, रिप्लेस कर लो, और कुछ यूजर्स का कहना था कि भाई मेरा फ़ोन काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है, मुझे कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिला, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है। उनमें से एक यूजर्स ऐसे भी थे जिन्होंने कहा कि भाई आपने जो बताया वैसा मुझे कोई इशू नहीं आया और मेरा ठीक से काम कर रहा है। लेकिन अभी जस्ट एक घंटे पहले मुझे उन्होंने फिर से रिप्लाई किया कि आज मेरा फ़ोन रैंडम रिबूट हुआ, जैसा कि आपने बताया था। मैं अपने फ़ोन को यूज करने के लिए अप किया, फेस अनलॉक कर रहा था और अचानक से री स्टार्ट हो गया। उसके बाद ये दो तीन बार और देखने को मिला है। तो भाई जिनका प्रॉब्लम नहीं था उनको भी ये फेस हुआ, ठीक है, और जिनको कुछ कुछ प्रॉब्लम था उनको तो भाई है ही। और जो यूजर अभी कह रहे हैं कि मेरा फ़ोन सही है, तेरा फ़ोन ख़राब हो चुका है, तो कुछ यूजर्स की थिंकिंग ऐसी भी होती है कि अगर उनका ख़राब है तो पूरी दुनिया का फ़ोन ख़राब है, उनका सही है तो पूरी दुनिया का सही है। तो भाई ऐसे थिंकिंग वालों के लिए मैं कुछ कहना नहीं चाहूँगा, बट भाई आप समझो, अगर मैं कह रहा हूँ लोगों से बात करके ओपिनियन लेके आपके साथ शेयर कर रहा हूँ तो कुछ तो उसके अंदर होगा ना सच्चाई। ऐसा थोड़ी नहीं यार कि सारे यूट्यूबर फेक ही बता रहे हैं, सब कुछ को उल्लू ही बना रहे हैं, बेवकूफ़ बना रहे हैं कुछ व्यूज के लिए, ऐसा नहीं है। मैं यहाँ पे प्रूफ भी दिखाऊंगा, क्योंकि जब जब जो जो घटना घटी है इस फ़ोन के साथ ना, उन सभी को मैंने रिकॉर्ड किया है। उसके पहले कई बार भी हुआ था जिसे मैंने रिकॉर्ड नहीं किया, इग्नोर किया। मैं सोचा कि इसे फिक्स कर लूँगा, उसके बाद वीडियो दूंगा, लेकिन फिक्स नहीं हुआ तो उसके बाद मैं रिकॉर्ड करना शुरू कर दिया। तो थोड़ा बहुत यहाँ पे एग्जाम्पल के रूप में आप देख सकते हो, मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या कुछ मुझे देखने को मिला है और मैंने क्या कुछ यहाँ पे ट्राई किया इसे ठीक करने के लिए वो भी बताऊंगा, और आपको ये प्रॉब्लम कैसे कर सकता है वो भी पता चलने वाला है। लास्ट तक वॉच करना और इसे शेयर जरूर करना अपने पोको यूजर्स के साथ।
ये अभी अपने आप रखे रखे मेरा है जो रिबूट हो गया है डिवाइस, जबकि मैंने अभी जस्ट चार्जिंग टेस्ट वाला है जब वीडियो शुरू किया था उस समय आपने देखा ही कैसे बार बार ये रिबूट हो रहा था। और उसके बाद यहाँ पे बैटरी अभी 75 या 37 के आसपास है, ध्यान नहीं है मुझे, लेकिन रखे रखे अचानक ये री स्टार्ट हो रहा है। यार पता नहीं क्या हो गया है इस 12.5.3 के अंदर, जो कि आप देख पाओगे। तो ऐसा घटना मेरे साथ बहुत बार घटा है इस अपडेट को लेके, जिसकी वजह से मैं हाईली आपको रिकमेंडेड कर रहा हूँ भाई इस अपडेट को गलती से भी मत स्टार्ट करना, क्योंकि भाई बैंड बज सकती है फ़ोन की।
तो ये अचानक से रैंडम रिबूट हो गया था मेरा डिवाइस, जबकि बैटरी यहाँ पे चार्ज था, जो कि मैंने रिकॉर्ड किया है। दूसरे अगर वीडियो की बात करें तो फिर से मैं वीडियो एडिटिंग कर रहा था करीब एक घंटे बाद।
एक बार फिर से भाई हमारा फ़ोन रखे रखे रीस्टार्ट हो रहा है। मैं इधर वीडियो एडिटिंग कर रहा था अपने रियलमी के रीलॉक बूट लोडर का, और यहाँ पे टेबल पर पड़ा है और फिर से भाई रीस्टार्ट। पता नहीं यार पंगा क्या है, तो मैं एक बार फिर से वेट करता हूँ थोड़ा सा इसके ऑन होने का। ऑन हो गया भाई। अब यहाँ पे फिर से आ जाते हैं अबाउट पे, और आप देख सकते हो फिर से मैं दिखा रहा हूँ इसलिए ताकि आपको डाउट ना रहे। तो ये है हमारा 12.5.3 का इन्हेंस एडिशन। वाह क्या बात है।
इस समय भी मेरा बैटरी बिल्कुल ही फुल था, फिर भी ये प्रॉब्लम देखने को मिला।
यहाँ पे फिर से ये भाई रीस्टार्ट हो रहा है, क्या करें हम। अब तो भाई स्टेबल रिलीज हो गया आज ही की डेट में, और स्टेबल वाले को मैंने डाला है और अभी चार्जिंग टेस्ट किया, अच्छे से हो रहा था, बट फिर से यहाँ पे रिबूट देखने को मिला है, जबकि मेरा फ़ोन 100% चार्ज है।
अभी ऑन होने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ और ये पब्लिक रूप से रोल आउट भी होना शुरू हो गया है। मैं जल्दी आपको फाइनल वीडियो दूंगा। और भाई मेरा रिक्वेस्ट यही है कि मत करो यार अपडेट, क्योंकि कुछ यूजर्स का काफ़ी अच्छा काम करेगा और कुछ यूजर्स की बैंड बच जाएगी। तो भाई क्या बोलूँ मैं, अब कुछ समझ में नहीं आ रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये ऑन हो चुका है। मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ क्या है क्या नहीं है। तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा इसका जो MIUI का वर्जन है 12.5.3, ये फाइनल रिलीज हो चुका है अभी के अभी कुछ देर पहले ही। और यहाँ पे मेरी बैटरी भाई फुल चार्ज है, फुल चार्जिंग के बाद भी ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। देख सकते हो 99 है।
यहाँ पे भी सेम प्रॉब्लम है ये। और ये वीडियो मैं अभी प्ले कर रहा हूँ अपने पोको के M2 Pro device के अंदर और यहाँ पे मेरा ऑडियो ब्रेक हो के सुनाई दे रहा है। यानी कभी-कभी ऐसा होता है ना, कोई Custom ROM वगैरह डालते हैं तो उसमें ऑडियो का थोड़ा फॉर्मेट का प्रॉब्लम होता है, तो कभी एच डब्ल्यू या एस डब्ल्यू करना पड़ता है जब जाके ऑडियो प्लेबैक होता है। सेम प्रॉब्लम यहाँ पे आ रहा है और किसी भी मोड में यूज करो ना या डिफ़ॉल्ट प्लेयर का यूज करो, वहाँ पे भी ऑडियो ब्रेक होके मुझे सुनाई दे रहा है अभी, स्टिल ये प्रॉब्लम है।
यहाँ पे आप एक और बग देख सकते हो, मैंने यहाँ पे वीडियो प्ले करके रख रखा है ताकि बैटरी ड्रेन को चेक कर पाऊँ। और वीडियो मेरा यहाँ पे काफ़ी टाइम से फ्रीज है। ये 10 टाइम मैंने रोम को फ्लैश किया अलग अलग तरीके से, हर बार चेक किया और हर बार सेम रिजल्ट देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी देर से वीडियो वहीं पे स्टॉप है, जबकि यहाँ पे सेकंड मेरा है जो कंटिन्यू रन कर रहा है। यहाँ पे मैं साउंड फॉर्मेट को चेंज कर देता हूँ तो कभी-कभी ये प्रॉब्लम कुछ देर के लिए ठीक हो जाता है और कभी-कभी ये प्रॉब्लम फिर से कंटिन्यू आ जाता है। जैसे कि आप देख पा रहे हो, अब मैंने साउंड चेंज किया, एच डब्ल्यू कर दिया, तो यहाँ पे आप जो पूरा ब्लैक स्क्रीन आ चुका है। अब मैं यहाँ पे फिर से चेंज कर देता हूँ। अब आप लोग कहोगे भाई ये तो प्रॉब्लम हमें देखने को मिलता है वीडियो फॉर्मेट के अंदर ही, वीडियो का इशू है, बट ऐसा नहीं है कि ये वीडियो का प्रॉब्लम है। ये भाई इस अपडेट के बाद अलग-अलग तरीके से अलग-अलग टाइप का प्रॉब्लम मुझे जो शो कर रहा है, जो कि मैं हर अलग सिचुएशन पे जो आपको दिखाया हूँ। और समटाइम वीडियो आपको अटकता हुआ यहाँ पे दिखाई देगा। जैसे कि आप देख रहे हो, अभी नोटिस कर रहे होंगे कि हर एक स्किप है जो यहाँ पे हो रहा है फ्रेम, आप देख सकते हो यहाँ पे फिर से ये अटक चुका है। तो ये वीडियो की प्रॉब्लम नहीं, ये इस रोम के अपडेट की प्रॉब्लम है।
अनदर एक और प्रॉब्लम आया था फाइल ट्रांसफ़र का। मैं जो पीसी से कनेक्ट करके डेटा ट्रांसफ़र कर रहा था ताकि बैटरी डेट का चेक कर पाऊँ, तो अचानक बार बार मुझे डिस्कनेक्ट का प्रॉब्लम देखने को मिला है। फ़ोन कनेक्टेड है, फाइल ट्रांसफ़र भी शो कर रहा है, लेकिन जब मैं फाइल ट्रांसफ़र करता हूँ तो वहाँ पे होता नहीं है। बार बार मुझे डिस्कनेक्ट करना पड़ता है, रिकनेक्ट करना पड़ता है, उसके बाद फाइल ट्रांसफ़र कर पाता हूँ। तो ये भी प्रॉब्लम मुझे देखने को मिला है और एक काफ़ी ज़्यादा इरीटेटिंग था फाइल ट्रांसफ़र के लिए। बार बार कुछ ही सेकंड के अंदर डिस्कनेक्ट हो रहा था ऑटोमेटिक, जबकि सब ऑप्शन बिल्कुल ही सही तरीके से दिखाई दे रहा है, बट फाइल ट्रांसफ़र काम करना बंद कर दे रहा था।
एक और अनदर प्रॉब्लम मैं यहाँ पे हाईलाइट करना चाहूँगा, ये मेरा Poco M2 Pro है जो कि मैंने अभी कनेक्ट कर रखा है। मैं आपको दिखा दूँ हमारे फ़ोन के अंदर ऑन करके डेटा ट्रांसफ़र वगैरह। और ये प्रॉब्लम मुझे पहले भी काफ़ी बार देखने को मिला है इसी अपडेट के अंदर। आप देख सकते हो यहाँ पे फाइल ट्रांसफ़र वगैरह सिलेक्टेड है, डेटा केबल भी कनेक्ट है, यहाँ पे Poco M2 Pro भी शो कर रहा है, बट जब मैं यहाँ पे टैप करता हूँ कुछ भी शो नहीं होता। और जब भी मैं फाइल ट्रांसफ़र करता हूँ ना तो अपने आप भाई फाइल ट्रांसफ़र जो बीच में डिस्कनेक्ट हो जाता है और उसके बाद कनेक्शन है जो लेता ही नहीं है। मुझे बार बार दोबारा है जो यहाँ पे फ़ोन को डिस्कनेक्ट करना पड़ता है, और दोबारा रिकनेक्ट करना पड़ता है, तभी जाके है जो यहाँ पे डेटा ट्रांसफ़र काम करता है। तो एक बार फिर से मैंने यहाँ पे चेंज किया है, फाइल ट्रांसफ़र चेक करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मैं ओपन करता हूँ तो अब ये शो हो गया। तो ये इशू बार बार मुझे देखने को मिला है जो कि इसी लेटेस्ट अपडेट के अंदर है, जो कि हमारा 12.5.3 है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो।
अनदर है ये चार्जिंग टेस्ट का, ठीक है। तो यहाँ पे है जो मेरा बैटरी बिल्कुल ही डेड हो गया था एक परसेंट, उसके बाद मैं चार्ज किया और करीब करीब टेन परसेंट तक मैंने इसे चार्ज किया। उसके बाद जब मैं प्लग ऑन करता हूँ तो ये ऑन हो जाता है। बट फर्स्ट टाइम जब मैं इसका है जो बैटरी चार्जिंग टेस्ट का वीडियो बना रहा था उस समय मेरा बैटरी डेड हो गया, मैंने चार्जिंग शुरू किया। जैसे ही एट परसेंट के आसपास बैटरी पहुंचता है मैं ऑन कर देता हूं। आप मेरा ओल्ड चार्जिंग वाला वीडियो देख लेना, वहाँ पे मेरा फ़ोन डायरेक्ट बूट लूप में चलाता है, बार बार पोको का लोगो अपेयर हो रहा है, आ रहा है, जा रहा है, आ रहा है, जा रहा है, फ़ोन ऑन नहीं हो रहा है, ना ऑफ हो रहा है, ना चार्जिंग ले रहा है। फाइनली मुझे क्या करना पड़ा, मेरा बूट लोडर अनलॉक है तो मैंने टी लोडर पे डाला, कुछ डेटा थे उसे रिकवर किया। उसके बाद मैंने कोशिश किया रोम फ्लैश करके बूट नहीं किया, मैंने नया रोम DOWNLOAD किया, फिर से सोचा कि रोम DOWNLOAD किया है वो गलत होगा तो फिर से DOWNLOAD किया, फिर फ्लैश किया, सेम प्रॉब्लम। तो मुझे डाउनग्रेड करना पड़ा ओल्ड वाले MIUI वर्जन के ऊपर। वहाँ पे अच्छे से काम कर रहा था, बैटरी, कैमरा, परफॉर्मेंस, ऐप्स वगैरह सारी चीज़ें अच्छे से काम कर रही थी। फिर से मैंने दोबारा OTA किया इस लेटेस्ट अपडेट को जो कि 12.5.3 है। अपडेट करने के बाद अपडेट्स अच्छे से हो गया, लेकिन फिर से मुझे जो ऑडियो का प्रॉब्लम आने लग गया, वीडियो प्लेबैक का प्रॉब्लम आने लग गया, कुछ ऐप्स ठीक से रिस्पॉन्स नहीं दे रहे हैं, ऑडियो ठीक से रिकॉर्ड नहीं कर रहा है और काफ़ी ज़्यादा लैग भी देखने को मिला। और सेम रेंडम रिबूट एक दिन के बाद फिर से रीस्टार्ट हो गया। और जहाँ पे मैं बैटरी टेस्ट करता था एवरी टाइम हर एक डिवाइस के लिए, मुझे स्क्रीन ऑन टाइमिंग 12 आवर्स से लेके 18 आवर्स तक का देखने को मिलता है स्क्रीन ऑन टाइमिंग। मैं एक ही तरीके से सभी पे चेक करता हूँ ताकि पता चल पाए कि पिछले अपडेट पे कैसा था और अगले अपडेट पे कैसा हुआ है। और इस बार ऑडियो ब्रेक होने की वजह से जो बैटरी बैकअप मुझे मिला ना, वो सिर्फ और सिर्फ 6 घंटे का मिला, यानी 6 घंटे का, जो कि मुझे 12 से 18 घंटे का मिलता था। तो यहाँ पे बिल्कुल ही 50% बैटरी ड्रॉप और फुल नाइट का तो भाई जवाब ही नहीं है। एक बार मैंने जो 10% पे लेफ्ट किया, मॉर्निंग में देखा फ़ोन ऑफ। सेकेंड डे मैंने चेक किया 20% पे, मॉर्निंग में देखा फिर से स्विच ऑफ, यानी बैटरी ख़त्म। और जब भी बैटरी चार्जिंग पे आप डालते हो डेड हो जाने के बाद और 5% के अंदर अपने फ़ोन को ऑन कर लोगे ना, तो भाई आपका फ़ोन बूटलू में चला जाएगा, ना ऑन होगा ना ऑफ होगा, बस वाइब्रेट करता रहेगा। और अगर आप एक नॉर्मल यूजर्स हो, जैसे कि आपको बूट लोडर अनलॉकिंग और बाकी चीज़ों के बारे में नहीं पता है, और वैसे में आपका फ़ोन का बैटरी डेड होता है, आप केयर जाओगे, केयर वाले पता है क्या बोलेंगे, आपका तो बोर्ड डेड हो गया, आपको चेंज करना पड़ेगा, वो भी आउट ऑफ ब्रांड ही है, तो भाई दस हज़ार रुपया दो, फ़ोन बनवाओ, अदरवाइज जाकर नया खरीदो, यानी इस तरीके का सिचुएशन पड़ेगा।
और इतने प्राइस के आसपास का जो भी बंदा फ़ोन खरीदता ना, जो दस हज़ार का हो, पंद्रह हज़ार का हो, उसे पहले घर से परमिशन लेना पड़ता है, इधर उधर से जुगाड़ करना पड़ता है, बहुत सारे रिक्वेस्ट करने के बाद उन्हें फ़ोन मिल पाता है। और वैसे में उनका फ़ोन अगर डेड हो जाए तो भाई खुद का तो टेंशन अलग है, घर वाले अलग सुनाएंगे भाई कैसा फ़ोन ले लिया, ख़राब हो गया, पैसा बर्बाद चला गया, बहुत सारी चीज़ें होगी। लेकिन वहीं पे कोई भी बंदा जो कमा रहा है दस से ऊपर का फ़ोन, जैसे कि बीस, पच्चीस, तीस, चालीस का फ़ोन लेता है, तो उसे सिर्फ अपने ऊपर का टेंशन होता है, यार मेरा पैसा बर्बाद हो गया, उसे कोई बोलने वाला नहीं रहता, क्योंकि घर वालों को खास पता भी नहीं होता। कुछ यूजर्स ऐसे ही करते हैं भाई, छुपा देते प्राइस कि घर पे बताऊंगा इतना महंगा है तो बात सुनने को मिलेगी। तो वैसे तो वो अलग टेंशन है, लेकिन इस टाइप का जो टेंशन होता है ना, ये बहुत बड़ा होता है। और एक स्टूडेंट लाइफ में पैसा कलेक्ट कर पाना, दस से पंद्रह हज़ार का फ़ोन ले पाना, ये आप खुद सोच सकते हो आपने बाय किया होगा तो कितना मेहनत करना पड़ा होगा इस प्राइस पे पहुंचने के लिए। और वैसे में आप ट्रस्ट करते हो पोको के ऊपर कि पोको सस्ते में बहुत अच्छा दे रहा है, और पोको वाले पता नहीं वो खुद से कर रहे हैं जानबूझकर या फिर गलती से हो रहा है, क्या हो रहा है वो तो वही जान सकते हैं। लेकिन अगर पोको का फ़ोन डेड हो जाता है तो क्या आप दोबारा फ़ोन बाई करोगे? क्योंकि ये केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जा रहे हैं हर एक डिवाइस के लिए। कुछ दिन पहले पोको एक्स टू का आया था, उसमें इतना ज़्यादा बढ़ा प्रॉब्लम कि भाई बहुत सारे यूट्यूबर ने इसके ऊपर बातें की, उसके बाद कुछ स्टेटमेंट वगैरह आया, कुछ का फ्री में रिप्लेस हुआ और कुछ का तो भाई पे भी करना पड़ा। उसके बाद कुछ यूजर्स का जो कि नोट टेन प्रो है उनका कैमरा डेड का प्रॉब्लम सामने आया, और अभी फ़िलहाल पोको एक्स थ्री या एक्स थ्री प्रो का पूरा फ़ोन डेड होने का प्रॉब्लम सामने आ रहा है। लेकिन प्रॉब्लम ये है ना कि ये जो डेड होने के जो मामले सामने आ रहे हैं वो हंड्रेड परसेंट में से फाइव परसेंट, टेन परसेंट यूजर्स के ही सामने आ रहे हैं, इसलिए उनकी बातों को दबा दिया जा रहा है ये बोल के कि भाई तेरा फ़ोन ख़राब है क्योंकि सभी का तो अच्छा चल रहा है, तेरा कैसे ख़राब चल रहा है, तूने कुछ किया होगा फ़ोन के साथ, इसलिए ये तेरी प्रॉब्लम है ना कि कंपनी ने ख़राब किया है, जिसकी वजह से आवाज़ उनकी दब जाती है। लेकिन पोको एक्स टू के टाइम पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुआ, जिसकी वजह से आवाज़ ऊपर निकल के आई, कंपनी तक पहुंचा और कुछ स्टेटमेंट वगैरह भी आया, लेकिन कुछ खास हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन नहीं मिला। और सेम सिचुएशन इस पोको के यूजर्स के साथ होने वाला है इस बार, अगर आप ये अपडेट कर लेते हो तो। मैं हाईली रिक्वेस्ट करूंगा अपडेट मत करना, गलती से भी अपडेट कर लिया है ना और आपको बाई चांस भी एक बार रैंडम रिबूट दिखाई दे देता है या कुछ अदर प्रॉब्लम, तो बूट लोडर अनलॉक नहीं है भाई, अनलॉक करो और जल्द से जल्द डाउनग्रेड कर लो 12.0.4 के ऊपर, क्योंकि वो one of the best update है इस स्मार्टफोन के लिए और वहाँ पे बहुत सारे यूजर्स को काफ़ी अच्छा कुछ देखने को मिल रहा है। कुछ नए फीचर्स के लिए आप अपने फ़ोन को अपडेट कर रहे हो, लेकिन भाई पोको वाले क्या कर रहे हैं कि बैंड बज जा रही है फ़ोन की, तो अगर आप अपने फ़ोन को बचाना चाहते हो तो जल्द से जल्द डाउनग्रेड करो, अपडेट कर चुके हो तो। अदरवाइज भाई आपको ट्रस्ट नहीं है मेरी बातों पे कि ये फेक बोल रहा है, झूठ बोल रहा है, मेरा तो सही काम कर रहा है, तो भाई यूज करो। जब प्रॉब्लम आएगा ना तो इस वीडियो पे आना और फिर कमेंट करके मुझे बताना कि हाँ आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिला। क्योंकि मैं जब भी कोई फ़ोन लॉन्च होता है कुछ उसके ऊपर ओपिनियन देता हूँ ना कि भाई आगे चल के ख़राब होने वाला है, जैसे कि पोको एफ थ्री जी टी के ऊपर मैंने बताया था, तो बहुत सारे लोगों ने बहुत कुछ सुनाया कि यार तूने फ़ोन यूज़ नहीं किया, ऐसे कैसे बोल रहा है, क्या बोल रहा है। उसके बाद अब फिलहाल कुछ कुछ लोगों के कमेंट आते हैं भाई मैंने फ़ोन लिया था, अब लैग मार रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, तो लोगों को बातें समझ में आती है लेकिन लंबे टाइम के बाद, क्योंकि आजकल कोई किसी पे ट्रस्ट नहीं करता है, लगता है कि भाई हर कोई झूठा ही है, सच तो बोलता ही नहीं है, तो यही गलती है। तो अगर आपको ट्रस्ट है तो भाई डाउनग्रेड करो या फिर अपडेट नहीं मिला तो फिर मत करना जब आएगा तो। अदरवाइज जब खुद फेस करोगे ना तो पता चल जाएगा कि हाँ इस बंदे ने बोला था और आज ये मुझे देखने को मिल रहा है। तो मुझे तो भाई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आने वाला है, लेकिन भाई मैं थोड़ा एडवांस लेवल का यूजर हूँ, हमेशा इधर उधर चेंज करता रहता हूँ, तो मुझे कोई बिग प्रॉब्लम नहीं होने वाला। मैं डाउनग्रेड कर जाऊँगा, ओल्ड पे कस्टम पे चला जाऊँगा, नो इशूज। लेकिन अगर आप एक नॉर्मल यूजर्स हो तो आप खुद सोचो अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आप क्या करोगे, और कमेंट करके बताना आपको अपडेट मिला मिला तो कैसा काम कर रहा है, कोई इशू मिला या नहीं। अगर इन फ्यूचर भी मिलता है तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आओ और कमेंट करो और इस वीडियो को शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, ताकि बाकी अदर यूजर्स के पास भी ये खबर पहुंचे और वो भी अपने फ़ोन को अपडेट करने से पहले दस बार सोचे कि हाँ मुझे अपडेट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, कहीं फ़ोन ना ख़राब हो जाए, क्योंकि ये हर किसी को नहीं मिलने वाला। हंड्रेड में से ट्वेंटी परसेंट, टेन परसेंट या फाइव परसेंट यूजर्स को ही मिलेगा, ताकि उसकी आवाज़ को दबा दिया जाए। बाकी तो भाई सही से चल ही रहा है, इसका मतलब टेन परसेंट फाइव परसेंट ने कुछ उंगली की होगी फ़ोन के अंदर, इसलिए ख़राब हुआ है। यही बात सामने निकल के आती है और यही हर एक लोग कहते हैं। लेकिन यही प्रॉब्लम जब ज़्यादा अप होने लग जाता है ना, तब लोगों को बिलीव होता है कि हाँ भाई सबका ख़राब हो रहा है, इसका मतलब है किसी ने उंगली नहीं की, यहाँ पे कंपनी की गलती है। तो भाई बात को समझो और ट्रस्ट करो और बचाओ अपने फ़ोन को, अदरवाइज आगे भुगतना आपको ही है। मुझे था भाई इन्फॉर्म करना, मैंने इन्फॉर्म कर दिया, मर्जी आपकी होने वाली है कि आप क्या करने वाले हो। अब मैं बताता हूँ कि मैंने क्या कुछ किया इन प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए। अदरवाइज कुछ लोग कहें भाई तेरे को कुछ पता नहीं है, तूने कुछ किया ही नहीं होगा तो ठीक कहाँ से होगा, ये कर ले वो कर ले, अलग अलग मैटर बताएंगे। तो मैं आपको बता देता हूँ पहले मैं अपना। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो आगे कंटिन्यू करना और लाइक जरूर कर देना, और नए हो तो सब्सक्राइब, ताकि हर एक अपडेट का इन्फॉर्मेशन डिटेल में आपको मिल सके। और ये भी रिक्वेस्ट करूँगा कि जब भी आप कोई फ़ोन बाई करते हो, उसका कोई अपडेट आता है, तो जिस यूट्यूबर पे आप बिलीव करते हो ना, उसके फुल रिव्यू का वेट करो, क्विक रिव्यू का वेट मत करो, फुल रिव्यू का। वो जब फाइनल कर दे कि हाँ अच्छे से काम कर रहा है, कोई खास दिक्कत नहीं है, उसके बाद आप अपडेट कर लो। अदरवाइज भाई क्विक नए फीचर्स को पाने के लिए आप अपने फ़ोन के बैंड बजा सकते हो, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि जो भी अपडेट आता है सबसे पहले इंटरनल बीटा टेस्टिंग में जाता है, सेकंड नॉर्मल बीटा यूजर्स को मिलता है जो कि फॉर्म अप्लाई करके ज्वाइन होते हैं, थर्ड रैंडम यूजर्स को दिया जाता है, फिर फाइनल पब्लिक रूप से सभी को रोल आउट किया जाता है। तो ये जितने भी स्टेप हो गए ना, internal beta, normal beta, random और पब्लिक, ये जितने भी स्टेप हो रहे हैं सारे एक ही रोम होते हैं। ऐसा नहीं है कि इंटरनल को कुछ और मिलता है, उसको इंप्रूव करके फिर पब्लिक बीटा को दिया जाता है, फिर से नॉर्मल को दिया जाता है और फिर पब्लिक किया जाता है। ऐसा नहीं है, एक ही रोम रहता है, बस सर्वर पे उसे लॉक किया जाता है। पहले एक ही रोम को अनलॉक किया जाता है इंटरनल बीटा के लिए, फिर कुछ टाइम बाद उसे अनलॉक कर दिया जाता है नॉर्मल बीटा यूजर्स के लिए, फिर उसे रैंडम यूजर्स के लिए अनलॉक किया जाता है और फाइनली पब्लिक के लिए अनलॉक हो जाता है। यानी रोम एक ही रहता है, टाइम के अनुसार वो बदलता रहता है। तो मैंने सबसे पहले बीटा रोम को DOWNLOAD किया, उसे चेक किया, उसमें प्रॉब्लम देखने को मिला। मैंने री DOWNLOAD किया, सोचा कि क्या पता डाउनलोडिंग के टाइम में फाइल ख़राब हो गई हुई इसलिए प्रॉब्लम आ रहा है। फिर ट्राई किया, फिर से सेम ये सारे इशू देखने को मिले।
और आज के डेट में ये जब रोल आउट हुआ फाइनल सभी के लिए पब्लिक रूप से रैंडम यूजर को मिलना शुरू हो गया है, तो मैंने दोबारा DOWNLOAD किया, फिर से अपने फ़ोन को क्लीन फ्लैश किया, ओल्ड पे गया, वहाँ से OTA करके लेटेस्ट पे आया और फिर से मुझे same audio cracking, random reboot और बाकी अदर प्रॉब्लम देखने को मिल रहे हैं। यानी भाई ये प्रॉब्लम है तो है, अब आपको बिलीव करना नहीं करना आपकी मर्जी है, बस इतना ही। और मैं यही सजेस्ट करूँगा कि इन फ्यूचर पोको का फ़ोन बाई करने से पहले 10 बार आप सोच लेना कि आगे चल के कहीं प्रॉब्लम ना आ जाए। जो ये फ़ोन एक साल पुराना हो जाता है, डेढ़ साल पुराना हो जाता है ना, उनमें ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है स्पेशली पोको डिवाइसेज के अंदर। एग्जाम्पल के रूप में आपके सामने कई सारे डिवाइसेज है, आप कम्युनिटी पे जाके बात कर सकते हो, ट्रस्ट नहीं है तो आप फॉरम जाके चेकआउट कर सकते हो, वहाँ पे कितने यूजर्स ने रिपोर्ट कर रखा है। तो मैं कहूँगा भाई पैसा ऐसी जगह डालो जहाँ से आपको कुछ बेनिफिट मिले, लॉन्ग टाइम तक उसे यूज कर सको। ऐसी जगह मत डालो यार कि आपकी बैंड बच जाए। लेकिन आप एक एडवांस यूजर्स हो, फ़ोन को रूट करना जानते हो, कस्टम डालना जानते हो, इधर से उधर स्विच करना जानते हो, तो कोई खास फर्क नहीं पड़ता है, आप इधर उधर हो जाओ। ऐसे भी जो रूट करते हैं, कस्टम डालते हैं ना, वो कभी स्टॉक एंड्रॉयड यूज ही नहीं करते हैं MIUI का अपने Xiaomi या पोको के डिवाइसेज के अंदर। ये शायद आप लोग जानते होंगे अगर आप रूट करते हो तो, ठीक है। बस जो कुछ भी था शेयर कर दिया, बाय बाय। बहुत दुखी हूँ मैं इन अपडेट को लेके।